तुलसी के बीज बड़े काम की चीज जाने इसके बेमिशाल फायद दे तुलसी के बीज का इस्तिमाल कई वर्षों से घरेलू उपचार के रूप में भी किया जाता है अधिकतर लोग इसके पत्तों के फायदों के बारे में ही जानते हैं मगर आपको बता दें कि तुलसी के बीज भी कई शारीरिक समस्याओं का निदान कर सकते हैं इसमें प्रोटीन, फाइबर और लोह की उच मात्रा होती है आम और पर तुलसी के बीज पाचन, वजन घटाने, खासी और थंड का इलाज, प्रतिरक्षा को बढ़ावा देने के आलावा और कई स्वास्थे लाप प्रदान करते हैं आज हम आपको तुलसी के बीज के फायदों के बारे में विस्तार से बता रही हैं लेकिन आपको बता दें कि तुलसी के बीजों को इस्तिमाल में लाने से पूर आपको इस बात को जान लेना जरूरी है कि तुलसी की खास प्रजाती जिसे सब्जा के बीज वाली तुलसी कहते हैं कहीं बीजों को इस्तिमाल में लाना चाहिए हर प्रकार की तुल्सी के बीजों का इस्तिमाल करने से आपको स्वास्थे इलाब नहीं होगा इस से आपको नुकसान भी हो सकता है तुल्सी के बीज दिमाग पर काफी अच्छा प्रभाव डालते हैं यह एक तनाव और चिंता जैसी समस्या में चुटकारा दिलाने में मदद करते हैं तुल्सी के बीज के सेवन से मानसिक समस्याओं से चुटकारा मिलता है तुल्सी के बीज में कैलोरी की मात्रा कम होती है और यह आपकी भूग भी मिटाता है इसलिए इन्हें वर्जन कम करने में भी इस्तिमाल किया जा सकता है यह आपके पेट को ज्यादा देर तक भरा रखते हैं और आपकी अस्वस्त खान पान करने की संभावनाओं को कम करते हैं तुल्सी के बीच चियाब बीच की तहहें ही काम करता है यह बीच पेट में जाने के बाद जिलेट नयुक्त परत बनाते हैं जो की पाचन ख्रमता को मजबूत बनाने में मद़ करती है साथ ही इसमें मौझूद फाइबर तत्व पाचन को बढ़ाता है तुल्सी के बीच में मौझूद प्लैवनोईड और फेनोलिक शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को सुधारता है तुल्सी के बीच एंटी ओक्सिदेंट से सम्रिद्ध होते हैं जो शरीर की रोग प्रतिरोधक्षमता को बढ़ाने में मद़ करता है इन बीचों में एंटी ओक्सिदेंट पूंड होते हैं जो आपकी कोशिकाओं को स्वस्त रखने और ख्षतिग्रस्थ होने में मद़ करते हैं तुल्सी का सेवन करते समय कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत आवश्यक है तुल्सी का उपयोग करने के ततकाल बात दूद नहीं पीना चाहिए उससे कई रोग पैदा हो जाते हैं अनेक आयूर्वेदिक उसधियों का सेवन दूद के साथ बताया गया है लेकिन तुल्सी का सेवन गंगा जल शहद या फिर सामा ने पानी के साथ बताया गया है जानकरी के बता दें कि आप इन बीजों का काड़ा बना कर इसका सेवन कर सकते हैं इसके अलावा इन बीजों को दही में डाल कर सेवन करने से आपकी जुबान को एक नया स्वाद भी मिलेगा गर्मी के मौसम में इसके भीगें हुए बीजों को पेपदार्थ में डाल कर सेवन करने से शरीर को ठंड़क मिलती है फालूदा में अक्सर कर आपने इन बीजों को देखा होगा